नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की सेफुलेट 500 टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है सेफुलेट 500 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और सेफुलेट टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यहाँ भी डिसकस करेंगे की सेफुलेट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Cephoolet एक brand name है Cephoolet tablet के अंदर sort composition Cephroxim 500 mg होता है Cephoolet tablet एक antibiotic दवा है Cephoolet tablet का उप्योग शरीर में bacterial infection होने पर किया जाता है जैसे फेफ़रों में bacterial infection होने पर, pneumonia होने पर, खासी होने पर, पेट में infection होने पर, टाइफाइड होने पर, दातों या मसूरों में infection होने पर, जोडों या हड्डियों में infection होने पर, पेशाब में infection होने पर और कान नाग गले या तवचा पर infection होने पर Dr. Cephulet Tablet को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, वचा पर कोई घाव होने पर, या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर भी Dr. Cephulet Tablet को लेने की सला दे सकता है। शरीर में इंफेक्शन होने पर बुखार हो सकता है। सेफूलेट टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में सेफूलेट टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में सेफूलेट टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे कि सेफूलेट टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है। सेफूलेट टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आम तोर पर 13 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को Dr. Cephulate 500 mg टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। Cephulate टैबलेट को Dr. 5 दिन से लेकर 10 दिन तक लगातार लेने की सलाह दे सकते हैं। सेफूलेट टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको सेफूलेट टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि सेफूलेट टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए सेफूलेट टैबलेट को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने सेफूलेट टैबलेट को लेने की सला दी है क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक सेफुलेट टैबलेट को लेने से एंटिबायोतिक रेजिस्टेंस हो सकता है और एंटिबायोतिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटिबायोतिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और सेफूलेट टैबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है इसलिए सेफूलेट टैबलेट को केवल उतने समय तक ही लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने सेफूलेट टैबलेट को लेने की सला दी है Cephulet Tablet Viral Infection होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है अगर किसी व्यक्ति को किड्नी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए क्योंकि किड्नी की बीमारी से पीडिक व्यक्तियों में Cephulet Tablet की डोज घटानी पड़ सकती है अभी इसके बारे में परियाप डेटा अवेलेबल नहीं है कि Cephulet Tablet Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं इसलिए ज्यादातर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Cephulet Tablet को न लेने की ही सलाह देते हैं लेकिन बहुत ज्यादा जरुरत पढ़ने पर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तंपान करा रही महिलाओं को सेफूलेट टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सेफूलेट टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं